Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Middha. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे the economic GK of third week of August 2020। अगस्त 2020 के तीसरे हफ्ते के इकोनॉमिक अफेयर्स को, फाइनेंशियल अवेयरनेस को आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली कौन से कौन से टॉपिक रहने वाले हैं हमारी आज की क्लास के अंदर, तो that is Indian economy, financial awareness, growth and development, international funding institution, agriculture, rural development, उसके बाद, अ, financial system, financial inclusion, banking awareness, sustainable development. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसको लेके हम बात करेंगे आज की अपनी Economic GK की क्लास के अंदर। तो इकोनॉमिक अफेयर्स आपको पता है कि that is a very important part of current affairs. तो जो भी हमारे इकोनॉमी से रिलेटेड एग्जाम होते हैं, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर का कोई एग्जाम हो, सेबी हो, आरबीआई हो, EPFO हो, इन सब एग्जाम में बहुत अच्छे लेवल पे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो क्लास को, शेयर कर दो क्लास को। गुड इवनिंग एवरीवन, बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास को। The economic GK of third week of August 2020। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास को। तो सबसे पहले बात करेंगे एयरपोर्ट्स की। तो देखिए हमारा जो कैबिनेट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है तीन एयरपोर्ट। तीन एयरपोर्ट कौन कौन से? जयपुर, गुवाहाटी एंड तिरुवनंतपुरम। ठीक है, Jaipur that is in Rajasthan, Guwahati Assam and Thiruvananthapuram Kerala. इन तीन एयरपोर्ट्स को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मोड पे दिया जाएगा 50 साल के लिए लीज पे। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया कि यहाँ पे तीन एयरपोर्ट, जयपुर का एयरपोर्ट, गुवाहाटी का एयरपोर्ट पोर्ट और तिरुवनंतपुरम का एयरपोर्ट, इन तीन एयरपोर्ट्स को 50 साल के लिए लीज पे दे दिया जाएगा ट्रिपल पी मॉडल के ऊपर। ट्रिपल पी क्या होता है? Public private partnership. Public private partnership mode के ऊपर इसको दे दिया जाएगा। अब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऊपर मतलब क्या है? लीज पे दिया जाएगा, बेचा नहीं है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट इन एयरपोर्ट्स को सेल कर रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इन एयरपोर्ट्स को लीज पे दिया जाएगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बेस के ऊपर 50 साल के लिए, यानी कि एक प्राइवेट कंपनी इनको 50 साल के लिए ऑपरेट करेगी लीज पे लेके और गवर्नमेंट को पैसा भी देगी। तो यहाँ पे जब बिडिंग हुई तो एक कंपनी आगे आई अदानी पोर्ट्स। यहाँ पे जब बिडिंग, बिडिंग हुई तो एक कंपनी आगे आई अदानी पोर्ट्स। अदानी पोर्ट्स के बारे में आपको पता होगा, अदानी ग्रुप्स। तो अदानी पोर्ट्स की अगर मैं बात करना चाहूं, अदानी एंटरप्राइजेस, तो अदानी एंटरप्राइजेस ने यहाँ पे बेसिकली इस इन तीन एयरपोर्ट्स को Adani enterprises, Adani port, sorry मैंने बोल दिया, that is a part of Adani enterprises. तो अदानी एंटरप्राइजेस यहाँ पे इन तीन एयरपोर्ट्स को लीज पे ले रहा है, इन तीनों एयरपोर्ट्स को 50 साल के लिए। अभी तक गवर्नमेंट ने अमाउंट तो डिक्लेयर नहीं किया कि अदानी ने कितना पैसा यहाँ पे बिडिंग में दिया है, यह अमाउंट तो डिक्लेयर नहीं किया गया, बट यहाँ पे इतना कंफर्म है कि अदानी एंटरप्राइजेस ही इन तीन एयरपोर्ट्स को लीज पे ले रहा है। इससे पहले अगर मैं प्रीवियस बात करूं तो 2019 में भी भारत सरकार ने तीन एयरपोर्ट्स को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड के ऊपर लीज पे दिया था और वो तीन एयरपोर्ट भी अदानी एंटरप्राइजेस ने ही लीज पे लिए थे बिडिंग करके। वो तीन एयरपोर्ट कौन-कौन से थे? अहमदाबाद का, बेंगलुरु का और लखनऊ का। अहमदाबाद का, बेंगलुरु का और लखनऊ का। Ahmedabad that is in Gujarat, Bengaluru that is in Karnataka, Lucknow that is in Uttar Pradesh. ठीक है, ये तीन एयरपोर्ट ये हो गए और तीन ये हो गए। अब हमने बात करी, ठीक है, जयपुर का, गुवाहाटी का और तिरुवनंतपुरम का। तो अब अदानी एंटरप्राइजेस छह एयरपोर्ट्स को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऊपर लीज पे ले चुका है। ठीक है, छह एयरपोर्ट्स को। एयरपोर्ट्स को लेके इंडिया में जो बॉडी काम करती है that is airport authority of India. Airport authority of India that works under the ministry of civil aviation. Civil aviation ministry के अंदर काम करती है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। भारत के अंदर जितने भी एयरपोर्ट्स हैं उन सबका जो हैंडल करने का काम है, उन सबकी जो मालिक है एक्चुअल में वो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ही है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आपको चैट बॉक्स में उसका आंसर करना है जल्दी से जल्दी। Who is the union minister for civil aviation? Civil aviation के लिए हमारे मंत्री कौन है ये आपको बताना है, जल्दी बताइए। सिविल एविएशन के हमारे मंत्री कौन है? सिविल एविएशन के लिए जल्दी से आंसर कीजिए। सिविल एविएशन के लिए हमारे मंत्री कौन है? Who is the minister for civil aviation? चलिए आंसर आ रहा है मेरे पास। Who is the minister? That is Hardeep Singh Puri. Hardeep Singh Puri हमारे पास मिनिस्टर है किस चीज को लेके? सिविल एविएशन को हमारा मंत्री है, सिविल एविएशन को लेके। तो आई थिंक क्लियर। बढ़ते हैं आगे हमारी नेक्स्ट न्यूज की तरफ। अगर आपको कोई भी डाउट हो किसी भी न्यूज में, you can write in the chat box, आप चैट बॉक्स में साथ के साथ पूछ सकते हो। चलिए नेक्स्ट, दुनिया का सबसे बड़ा पियर ब्रिज। देखिए पियर ब्रिज क्या होता है, जो कि एक बीम के ऊपर खड़ा होता है। ठीक है, आपने देखा होगा ऐसे ब्रिज, ठीक है, ऐसे फ्लाईओवर्स या फिर ब्रिज जो रिवर्स के ऊपर ब्रिज बने होते हैं, ठीक है, एक पिलर के ऊपर ब्रिज खड़ा होता है, ठीक है, दैट इज पियर ब्रिज। या फिर जो रोड फ्लाईओवर्स भी होते हैं जो एक एक पिलर्स के ऊपर खड़े होते हैं, ऐसे नहीं कि जो बड़े बड़े पिलर्स के ऊपर बने होते हैं, जो सिंगल सिंगल स्ट्रॉन्ग पिलर्स के ऊपर खड़े होते हैं, दैट इज पियर ब्रिज, उसको हम बोलते हैं पियर ब्रिज।
ठीक है। तो पियर ब्रिज को लेके यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा पियर ब्रिज अभी जो है, ठीक है, वो यूरोप में है। अब उसको क्रॉस करते हुए दुनिया का सबसे बड़ा पियर ब्रिज बनने जा रहा है मणिपुर के अंदर। मणिपुर के अंदर, मणिपुर के अंदर कहां पे? इजाई रिवर के ऊपर। इजाई रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है मणिपुर का आ, दुनिया का सबसे बड़ा पियर ब्रिज, जो कि 111 किलोमीटर का बेसिकली हमारा एक रोड प्रोजेक्ट ऑन गोइंग है, that is Jiribam Tupul Imphal project. यहाँ पे रोड प्रोजेक्ट चल रहा है 111 किलोमीटर का, उसको कनेक्ट करते हुए उसी का पार्ट है ये, ठीक है, उसी का पार्ट है। 141 मीटर की हाइट पे बनाया जाएगा ये pier bridge, that is on the Ijai river Manipur के अंदर। और इस ब्रिज की जो लंबाई रहने वाली है वो रहने वाली है 703 मीटर, 703 मीटर। इस ब्रिज की जो लंबाई रहेगी वो रहेगी 703 मीटर। ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में इन्हीं को लेके क्वेश्चन आ जाता है कि बताइए ब्रिज की लेंथ कितनी है, दुनिया का जो सबसे बड़ा पियर ब्रिज बनाया जा रहा है उसकी लेंथ कितनी है, मणिपुर में बनाया जा रहा है, कौन सी रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है, कौन से राज्य में बनाया जा रहा है, ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसके बाद बात करूं इस ये जो पूरा ब्रिज, ये जो पूरा रोड कंट्रैक्ट है हमारा 111 किलोमीटर का मैंने बताया आपको, इसके अंदर टोटल 45 टनल बनाई जा रही है, टोटल 45 टनल्स बनाई जा रही है। 280 करोड़ रुपीस यहां पर खर्च आ रहा है, पूरे प्रोजेक्ट का नहीं, सिर्फ ब्रिज का, सिर्फ उस 703 मीटर के ब्रिज का 280 करोड़ रुपए खर्चा है, जो कि मार्च 2022 तक बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। अभी जो दुनिया का सबसे बड़ा ब्रिज है वो है यूरोप के अंदर, मॉन्टेन मॉन्टेनेग्रो के अंदर है, that is of 139 metre height. Clear? चलिए क्लियर हो गया। यहां पे आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। सर सेंटर और स्टेट के बीच में क्या रिलेशनशिप होते हैं? सेंटर और स्टेट के रिलेशनशिप तो पूरा पॉलिटी पढ़ना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेंटर और स्टेट के सारे जो रिलेशंस है वो बयान किए हुए हैं, ठीक है। सेंटर यहाँ पर हेड है और स्टेट उसके अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। India is a country, states और यूनियन को मिलाकर बना हुआ है इंडिया, भारत, ठीक है। आर्टिकल नंबर वन जिसकी हम बात करते हैं, India is a group of states and union. तो स्टेट एंड सेंटर के जो रिलेशन है इसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशन की क्लास में हम उसको डिस्कस करेंगे या फिर हमारी Current GK की क्लास में उसको पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे जो रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज के मिनिस्टर है नितिन गडकरी जी। प्रीवियस हमने मणिपुर की बात की थी, ये न्यूज़ भी मणिपुर से ही रिलेटेड है। तो मणिपुर के अंदर हमारे जो नितिन गडकरी जी मिनिस्टर है रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज के, इन्होंने मणिपुर के अंदर तेरह हाईवे प्रोजेक्ट को लॉन्च कर दिया। तेरह हाईवे प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट्स को इन्होंने इनोग्रेट किया है। ये तेरह हाईवे प्रोजेक्ट बनाए जाएंगे तीन हजार करोड़ रुपए के खर्चे से। तीन हजार करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च किया जाएगा मणिपुर के अंदर और तेरह हाईवेज यहाँ पे बनाए जाएंगे। कुछ हाईवेज ऑलरेडी अंडर कंस्ट्रक्शन हैं जो बनाए जा रहे हैं, कुछ छोटे छोटे हाईवेज हैं, कुछ बड़े हाईवेज हैं जो मणिपुर के अंदर यहाँ पे बनाए जा रहे हैं। और तीन हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर खर्चा आएगा। तीन हज़ार करोड़ रुपए सरकार खर्चेगी मणिपुर के अंदर तेरह हाईवे प्रोजेक्ट को लेके। टोटल जो डिस्टेंस रहेगा 316 किलोमीटर। 316 किलोमीटर रोड यहाँ पे बनाई जाएगी, हाईवे यहाँ पे बनाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, hallmarking of precious metals. देखिए जो भी हमारे प्रीशियस प्रीशियस मेटल्स होते हैं, गोल्ड के, प्लेटिनम के, सिल्वर के, जो भी प्रीशियस मेटल्स होते हैं, इन सब के ऊपर एक हॉलमार्क लगता है, ठीक है। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से यहाँ पे एक हॉलमार्क लगता है। तो हॉलमार्क को लेके पहले गवर्नमेंट ने जो डेडलाइन दिया हुआ था वो नवंबर तक का दिया हुआ था, अभी इसको बढ़ा के जून 2021 तक कर दिया गया कि सभी प्रीशियस मेटल के ऊपर हॉल मार्किंग मैंडेटरी है 1 जून 2021 के बाद। 1 जून 2021 के बाद यहाँ पर अगर किसी प्रीशियस मेटल के ऊपर हॉल मार्किंग नहीं हुआ तो गवर्नमेंट उसके ऊपर कुछ एक्शन लेने वाली है। तो हॉल मार्किंग को लेके बेसिकली जो भी ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे काम कर रही है, टिल then India में अप्रॉक्सीमेटली नाइन ट्वेंटी वन जो हॉल मार्किंग इंस्टीट्यूशंस है, हॉल मार्किंग ऑर्गेनाइजेशन है जो काम कर रही हैं। तो उसको लेके बेसिकली अगर मैं बात करना चाहूँ हॉल मार्किंग को लेके, तो गवर्नमेंट ने इसके बाद क्या कर दिया कि गवर्नमेंट फर्दर भी 600 से 700 हॉल मार्किंग ऑर्गेनाइजेशंस को अप्रूवल यहाँ पे देने वाली है, ठीक है। आने वाले जून 2021 तक एक साल के अंदर इंडिया में बहुत सारे हॉल मार्किंग ऑर्गेनाइजेशंस को ओपन कर दिया जाएगा ताकि जितने भी प्रीशियस मेटल्स हैं उनकी हॉल मार्किंग मैंडेटरी कर दी जाए। अंकुश गोरा जी, सर संडे को क्लास नहीं लगी 10 बजे अकाउंट्स की। संडे को आई थिंक कल कोई टेक्निकल इशू था तो उस वजह से नहीं हो पाएगा पाया होगा। वी विल चेक, ठीक है। I will discuss with the team कि क्या इशू रहा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नागालैंड की सरकार ने एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, येलो चेन, ठीक है। अब येलो चेन क्या है? येलो चेन एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहां पे आके सेलर अपना कोई भी प्रोडक्ट बेच सकता है, ठीक है। किसी भी तरह की सर्विसेज को प्रोवाइड करवाना, ठीक है, चाहे वो सर्विसेज सेक्टर हो, चाहे वो बेसिकली उसने कोई प्रोडक्ट की सेलिंग करनी है, ठीक है। तो ट्रेड स्किल्स, ठीक है, उसके बाद जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं किसी भी तरह के प्रोडक्ट्स को सर्विसेज को देना, बार्बर से लेके, ठीक है, कारपेंटर, प्लम्बर, ये सारी सर्विसेज भी येलो चेन के चलते हुए प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। चाहे बार्बर था, चाहे यहाँ पे मैं बात करूँ प्लम्बर है, कारपेंटर है, जितने भी ये सर्विसेज हैं सारी की सारी सर्विसेज यहाँ पे येलो चेन पोर्टल के चलते हुए दी जाएंगी। तो yellow chain portal that is to raise the awareness about e commerce platform of the local sellers, ठीक है। लोकल सेलर्स को यहाँ पे प्रमोट करने के लिए यहाँ पे पर ये प्लेटफॉर्म येलो चेन चलाया गया, येलो चेन। तो कौन से राज्य ने अभी इसको स्टार्ट किया? नागालैंड। ये क्वेश्चन आएगा पेपर के अंदर, नागालैंड, ठीक है।
या फिर आ सकता है कि नागालैंड ने अभी कौन सा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया है, ठीक है, नागालैंड ने, तो येलो चेन रेड चेन वो आपको कलर में डिफरेंस कर सकता है यहाँ पे आपको कंफ्यूज आउट करने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए। तो एग्जामिनर बेसिकली आपको पेपर में कंफ्यूज करना चाहता है और कुछ नहीं चाहता है। उसको पता है कि आप पढ़ के आए हो, बट वो आपको कंफ्यूजन क्रिएट करेगा यहाँ पर कुछ टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन पूछकर। चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पे आप आंसर बता दो जल्दी से, नागालैंड के मुख्यमंत्री जल्दी से बता दो। आगे बढ़ते हैं फिर हम, चैट बॉक्स में बता दो जल्दी से नागालैंड के मुख्यमंत्री। तन्मय शिंदे जी जय हिंद, जय Hind। Who is the chief minister of Nagaland? ये आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है जल्दी से। सर नॉर्दर्न इंडिया में कौन सी स्टेट्स आती हैं? देखो अब नॉर्दर्न इंडिया की अगर मैं बात करूं, अब भारत का मैप, नॉर्थ कौन सा एरिया होता है? ये जम्मू एंड कश्मीर, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, ये सब नॉर्थर्न एरिया ही तो हैं, पंजाब, हरियाणा और वी कैन कॉल चंडीगढ़। उसके बाद जो इधर ये जैसे मैंने नागालैंड की बात करी, मणिपुर हो गया, त्रिपुरा, ठीक है, ये सब क्या है, ये नॉर्थ ईस्टर्न है, क्योंकि ये कहाँ पे आ जाता है इधर, दैट इज नॉर्थ ईस्टर्न, ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट हो जाता है, ठीक है। तो आप डायरेक्शंस के चलते हुए देख सकते हो, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट ये हमारे पास होता है, ठीक है। आपको डायरेक्शंस पता है तो आप मैप के अकॉर्डिंगली खुद ही चूज कर सकते हो कि नॉर्दर्न इंडिया में कौन कौन सी स्टेट्स आती है, ठीक है, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। तो नेफ्यू रियो हमारे पास क्या है, नेफ्यू रियो हमारे पास नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं। ये तो हमारा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं हम। हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने अपनी 15 अगस्त की स्पीच के दौरान यहाँ पे अनाउंसमेंट किया एक इनिशिएटिव का, one sun one world one grid. Basically अपने इस इनिशिएटिव के चलते हुए हमारे प्रधानमंत्री जी ने बात करी है सोलर एनर्जी की, सोलर एनर्जी की। अब सोलर एनर्जी की अगर मैं बात करना चाहूं तो वर्ल्ड सोलर एनर्जी समिट पहली बार होने वाली है, ठीक है, यह भी आपको मैं बता दूं, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर एलियंस इसको होस्ट करने वाला है 8 सितंबर को, ठीक है, 8 सितंबर को होने वाली है। ये क्वेश्चन भी ध्यान रखने का कि 8 सितंबर को होने वाली है वर्ल्ड सोलर एनर्जी समिट। चलिए one sun one world one grid की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली ये तीन फेज में इसको कंडक्ट किया जाएगा। ये तीन फेज क्या क्या कहते हैं, तो पहला फेज की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली इंडिया का जो ग्रिड है ये अदर कंट्रीज के साथ कनेक्ट किया जाएगा, because India as a headquarter of international solar alliance, India solar energy को लेकर बहुत अच्छे लेवल पे काम कर रहा है, तो इंडिया का टारगेट भी है। और वैसे भी दुनिया के जो सबसे बड़े, दुनिया का जो सबसे बड़ा सोलर पार्क है, ठीक है, that is in India, that is in India. चलिए एक क्वेश्चन दे रहा हूं जल्दी से, मैं पढ़ा चुका हूं अपनी प्रीवियस क्लास में। भारत का, सॉरी दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बताना है आपको, जल्दी से बता दो, दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क, चैट बॉक्स में जल्दी से, दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहां पे है और उसका नाम क्या है?
चले, उसके बाद मैं बता रहा था फ़ेज़ वन की हम बात कर रहे थे, इंडिया के जो इंडियन ग्रिड्स हैं, ठीक है, सोलर पार्क्स के अंदर जो ग्रिड्स कनेक्टेड प्रोड्यूस होता है सोलर एनर्जी, तो उसके बाद मिडल ईस्ट के साथ, अदर मिडल ईस्ट की कंट्रीज़ के साथ, साउथ एशियन नेशंस के साथ इसको कनेक्ट किया जाएगा, इन ग्रिड्स को कनेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद अफ्रीकन रीजन के साथ कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसको पूरी दुनिया में लेके जाएँगे हम, फ़ेज़ थ्री में पूरी दुनिया में हम इसको लेके जाएँगे। तो ये मोदी जी का टारगेट है, one sun one world one grid, ठीक है, एक ही ग्रिड के चलते हुए। अविनाश झा जी, इंडिया में तो है, दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क भारत में कहां पे है, ठीक है, आपको ये बताना है, और हो सके तो उसका नाम क्या है, उस सोलर पार्क का नाम क्या है। क्वेश्चन इज दैट, ये मैं अपनी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा चुका हूं, ठीक है, ये मैं पढ़ा चुका हूं, अगर आपने प्रीवियस Economic GK की क्लासेस देखी हो तो। देखिए, दुनिया का जो सबसे बड़ा सोलर पार्क है वो है राजस्थान में, इसका नाम है भादला, भादला सोलर पार्क, ठीक है, दैट इज इन राजस्थान। कहां पे है? राजस्थान के अंदर Bhadla solar park, Bhadla solar park, that is in Rajasthan. चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, border road organisation, BRO, ठीक है, ब्रॉ नहीं बोलना है इसको, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने उत्तराखंड के अंदर एक बैले ब्रिज बनाया है, एक बैले ब्रिज। पहले यहाँ पे टेम्परेरी ब्रिज बना हुआ था, बट स्लाइड्स के लैंडस्लाइड्स के चलते हुए, बारिश के चलते हुए वो ब्रिज ढह गया। तो यहाँ पर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने एक बैले ब्रिज बनाया है उत्तराखंड के अंदर। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बेसिकली जो डिफेंस जहाँ पे काम करता है वहाँ की सारी रोड्स बनाने का काम बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ही करता है। तो 180 फीट की ऊंचाई पे बनाई है जो बैले ब्रिज है, ये कहाँ पे बनाया गया है? Jaul GB sector of Pithoragarh district of Uttarakhand में इसको बनाया गया है। और इसका जो लेंथ है दैट इज 50 मीटर, 50 मीटर का एक छोटा सा ब्रिज है ये बैले ब्रिज। बैले ब्रिज किसने बनाया? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। क्वेश्चन यहाँ पे आएगा कहाँ बनाया? उत्तराखंड। चलिए नेक्स्ट, हमारे जो ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा जी, अर्जुन मुंडा जी हैं, ठीक है, झारखंड से आते हैं, ये झारखंड इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। अब यहाँ पे मैं बात करना चाहूँ अर्जुन मुंडा जी की, तो अर्जुन मुंडा जी ने ट्राइब्स शोरूम लॉन्च किया है मुंबई के अंदर। ये ट्राइब्स शोरूम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, जो भी ट्राइबल आर्टिसंस होते हैं, मतलब जो आर्टिसंस होते हैं that is related to tribal areas, तो we can call tribal artisans. तो ट्राइबल आर्टिसंस यहाँ पर आकर अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकें, अपनी कुछ इनकम कमा सकें, अपना पैसा कमा सकें, अपना एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकें। उसी के चलते हुए यहाँ पर ट्राइब्स इंडिया शोरूम यहाँ पे इनोग्रेट किया गया मुंबई के अंदर, मुंबई के अंदर। प्रधानमंत्री जी का एक मैसेज है, that is our slogan, be vocal for local, Atmanirbhar Bharat, ठीक है। तो उसी आत्मनिर्भर भारत के चलते हुए यहाँ पर जो ट्राइब्स हैं उनको भी प्रमोट किया जा रहा है। तो ट्राइबल आर्टिसंस के द्वारा बनाए हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनको यहाँ पर लेके आने के लिए, फर्दर प्रमोट करने के लिए यहाँ पर ट्राइब्स इंडिया शोरूम मुंबई में ओपन किया गया। फर्दर इसको अदर सिटीज़ में भी ओपन किया जाएगा। अर्जुन मुंडा जी ने लॉन्च किया, अर्जुन मुंडा जी। चलिए डाउट्स देख लेते हैं। सर पीएम गवर्नमेंट बैंक को प्राइवेट बैंक में ट्रांसफ़र कर रहे हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है? अंकुश गोरा जी, बेसिकली इसके पीछे दो कारण है, ठीक है, इसके पीछे दो कारण है। अब पहला कारण अगर मैं बताना चाहूं, पहला कारण 2017 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक फॉर्मर डेप्यूटी गवर्नर थे विराल आचार्य, आपने नाम शायद सुना होगा, विराल आचार्य जी। अभी तो उन्होंने आरबीआई से इस्तीफा दे दिया, गवर्नमेंट के साथ उनकी बन नहीं रही थी, आरबीआई और गवर्नमेंट के बीच में काफी टाइम से मतभेद चल रहे थे, तो उसी के चलते हुए उर्जित पटेल जी ने रेजिग्नेशन दिया था, उसी के चलते हुए विराल आचार्य जी ने रेजिग्नेशन दिया। तो विराल आचार्य जी ने 2017 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एक रिकमेंडेशन किया था, रिकमेंडेशन दिया था privatisation of the public sector banks. क्यों? मैनेजमेंट, इनको प्राइवेट कर दो ताकि इनकी मैनेजमेंट प्रॉपर टाइम से वर्क करे। अब आप प्राइवेट बैंक्स में जाओ और आप पब्लिक सेक्टर बैंक्स में जाओ, ठीक है। अब पब्लिक सेक्टर बैंक्स और प्राइवेट बैंक्स में क्या डिफरेंस होता है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स का जो मैनेजमेंट है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा है और प्राइवेट सेक्टर वाले आपको सर्विसेज देने के पीछे भागते हैं भागते हैं, ठीक है। तो एक तो ये डिफरेंस है। दूसरा डिफरेंस यहाँ पे ये है, सरकार को बेसिकली ये मेन रीजन नहीं है मैनेजमेंट वाला, सरकार का ये रीजन नहीं है, सरकार का रीजन है पैसा। गवर्नमेंट को चाहिए पैसा, गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत है। क्यों पैसे की जरूरत है? फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी हमारा एक टारगेट है, भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनना है 2024-25 तक, 2024-25 तक। तो इसी के चलते हुए सरकार को पैसे की जरूरत है और सरकार प्राइवेटाइजेशन में लगी हुई है। तो सरकार यहां पर प्राइवेट तो करेगी पब्लिक सेक्टर बैंक्स को, ठीक है, गवर्नमेंट बैंक्स को, बट पूरा शेयर नहीं बेचेगी। ये भी चीज आप ध्यान में रखना कि सरकार पूरा शेयर नहीं बेचेगी। देखो पब्लिक सेक्टर बैंक का डेफिनेशन क्या होता है? पब्लिक सेक्टर बैंक का डेफिनेशन होता है वो बैंक जिसके अंदर सरकार मिनिमम 51% की शेयर होल्डर है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट का शेयर किसी पब्लिक सेक्टर बैंक में 51% से बिलो चला जाता है, अगर 50 भी हो गया तो ये पब्लिक सेक्टर बैंक नहीं, ये प्राइवेट बैंक कहलाएगा एज पर द डेफिनेशन, ठीक है, ये प्राइवेट कहलाएगा। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट इस बैंक के अंदर 50% की शेयर होल्डर है, 50% की, बट ये bank as per the RBI classification of the banks definitions, ये बैंक जो होगा ये प्राइवेट कहलाएगा, क्योंकि पब्लिक सेक्टर बनने के लिए उसके अंदर गवर्नमेंट का शेयर मिनिमम 51% होना चाहिए, ठीक है। तो सरकार शेयर तो बेचेगी बट पूरा शेयर नहीं बेचेगी।
ठीक है, अब ये मत सोचो कि सरकार बिल्कुल ही शेयर बेच देगी और बैंक में सरकार का कोई भी शेयर नहीं रहेगा। तो बैंक की जॉब करना बुरा नहीं है, ठीक है, क्योंकि सरकार पूरा शेयर कभी नहीं बेचेगी, सरकार कुछ तो रखेगी, चाहे 10-20 परसेंट ही रखे, ठीक है, बट पूरा नहीं बेचेगी। इस चीज को ध्यान में रखना। हेलो शिवानी, चलिए आगे बढ़ते हैं। आई थिंक अंकुश जी आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट, अब आरबीआई की बात कर लेते हैं, reserve bank of India. RBI ने दिया है 2020 से लेके 2025 का पांच सालों का अपना national strategy for financial financial education. देखिए ये जो national strategy for financial education है, ये आरबीआई ने दूसरी बार रिलीज किया है। ये आरबीआई ने दूसरी बार रिलीज किया है 2020 से लेके 2025 तक। पहली बार ये कब आया था? 2013 से लेके 2018 तक आरबीआई ने लेके आया था national strategy for financial education. अब दूसरी बार आया 2020 से लेके 2025 तक के लिए, ठीक है। ये दूसरी बार आरबीआई इसको लेके आया है। इसका मेन मोटिव क्या है? इसका मेन मोटिव है लोगों को फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड करना, लोगों को वित्तीय साक्षरता प्रदान करना, लोगों को जागरूक करना, ठीक है। तो लोगों को लिटरेसी देने के लिए, फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड करने के लिए, फाइनेंशियल इंक्लूजन, फाइनेंशियल सिस्टम की नॉलेज प्रोवाइड करवाने के लिए यहाँ पे फाइनेंशियल एजुकेशन को लेके ये नेशनल स्ट्रेटेजी लॉन्च करी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। तो आरबीआई ने बेसिकली इसके अंदर अपना एक फाइव सी अप्रोच दिया है। फाइव सी अप्रोच, ये फाइव सी अप्रोच की बात आरबीआई पहले भी कर चुका है काफी बार अपनी कुछ मीटिंग्स के दौरान। तो ये फाइव सी क्या कहता है? ये फाइव सी जिसके ऊपर ये 2020 से लेकर 2025 तक का national strategy for financial education काम करने वाला है, ये क्या कहता है? कंटेंट डेवलपमेंट। ये किस चीज की बात करता है? ये बात करता है कंटेंट डेवलपमेंट की। अब कंटेंट डेवलपमेंट के बाद ये किस चीज की बात करता है? कैपेसिटी बिल्डिंग की। उसके बाद community model, communication strategy and collaboration for the stakeholders. तो इन सब चीजों को मिलाकर यहाँ पे, इन सब चीजों की नॉलेज के साथ यहाँ पे आगे बढ़ना है फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर, ठीक है। सबसे पहले तो कंटेंट डेवलपमेंट, पूरा का पूरा जो कंटेंट होना चाहिए, पूरे का पूरा फाइनेंशियल आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद किस तरह से वर्किंग करना है, कैपेसिटी बिल्डिंग, मॉडल प्रिपेयर करना है, ठीक है। आपस में पूरा कम्युनिकेशन हो, कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी, सारी ऑर्गेनाइजेशन मतलब आपस में मिलके कम्युनिकेशन के साथ काम करें। ये जो national strategy for financial education है, ये एक अकेला आरबीआई का इनिशिएटिव नहीं है, ये आरबीआई, SEBI, PFRDA and IRDA, ठीक है, insurance regulatory development authority of India, ये सब मिलके काम करते हैं इसको लेके, ये सब मिलके यहाँ पे इसको लेके काम करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट हो तो पूछ लेना।
नेक्स्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है, वेरी इंपॉर्टेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर्स को रिव्यू करने के लिए। देखिए मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में आप सबको पता होगा, मौद्रिक मुद्रास्फीति, ठीक है। मॉनेटरी पॉलिसी को हिंदी में बोलते हैं मुद्रास्फीति। तो मॉनेटरी पॉलिसी बेसिकली होता क्या, monetary policy is the process by which government of India controls the inflation, ठीक है। गवर्नमेंट क्या करती है, इन्फ्लेशन और जीडीपी को मेंटेन करती है, कंट्रोल करती है मनी सप्लाई को मेंटेन करते हुए, ठीक है। मनी सप्लाई को ऊपर नीचे करके सर आ, कौन करता है मॉनेटरी पॉलिसी को, कौन रेगुलेट करता है, आरबीआई। अब 2016 में क्या हुआ, 2016 में भारत सरकार ने कमेटी बनाई थी, ठीक है, that is monetary policy committee, monetary policy को ऑपरेट करने के लिए। और इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर छह मेंबर होते हैं, छह मेंबर की एक कमेटी बनाई गई थी। इस छह में से तीन मेंबर आरबीआई की तरफ से होते हैं, ठीक है, और तीन होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से। ये जो आरबीआई वाले मेंबर है, एक तो आरबीआई के गवर्नर ही होते हैं, एक आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर होते हैं और एक आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यहाँ पे अपॉइंट कर दिए जाते हैं। अब तीन मेंबर गवर्नमेंट के होते हैं। अब गवर्नमेंट के मेंबर जो हैं, इनका जो टेन्योर होता है यहाँ पे, अभी जो तीन मेंबर मैं बता देता हूं इनके नाम क्या है, रविंदर धोलकिया, ठीक है, पम्मी दुआ एंड चेतन घाटे, ये तीन मेंबर हैं अभी, ठीक है। Pammi Dua ji Delhi school of Delhi school of economics के डायरेक्टर हैं, ठीक है, और ये जो रविंद्र धोलकिया जी ये आईआईएम से हैं। तो ये तीन बंदे अभी यहाँ पे काम कर रहे हैं। बट सेंट्रल गवर्नमेंट ने जब 2016 में ये कमेटी बनाई थी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, तो इसके साथ एक गाइडलाइंस दी थी कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मेंबर्स हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर, इनका टेन्योर रहेगा चार साल। तो 2016 में कमेटी बनी थी, तो सितंबर 2020 में इनके चार साल पूरे होने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पर जरूरत है नए मेंबर्स की, नए मेंबर्स को रिप्लेस करने की। अब नए मेंबर्स को लेके आने के लिए कि किसको अपॉइंट किया जाए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है, ठीक है। तीन मेंबर यहाँ पे नए अपॉइंट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस कमेटी बनाई है। इस कमेटी के हेड कौन है? इस कमेटी के हेड है राजीव गाबा, राजीव गाबा जी। क्लियर हो गया? अगर आपको कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हो। सर सेंटर या स्टेट की तरफ से ऐसी कोई न्यूज़ आई है कि जिसमें गवर्नमेंट ने कहा है कि कोविड के कारण?
अरे नहीं अंकुश जी, ऐसा कुछ भी नहीं है, गवर्नमेंट कंगाल हो जाएगी अगर ऐसे ही पैसा देने लग गए जो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं सुना अभी तक तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। बार्कलेस, तो बार्कलेस ने यहाँ पर भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है, देखिए जीडीपी क्या होता है, gross domestic product, the final market value of goods and services produce within an economy. ठीक है, एक साल में एक इकोनॉमी के अंदर जितना भी पैसा आता है that is the GDP of that country. ठीक है, सकल घरेलू उत्पाद बोलते हैं हम इसको हिंदी में। ठीक है, सकल घरेलू उत्पाद। तो बेसिकली कोविड नाइन्टीन के चलते हुए हर एक ऑर्गेनाइजेशन ने भारत का जो सकल घरेलू उत्पाद है, जीडीपी है, उसको नेगेटिव में ही रखा है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट को। तो बार्कले के अकॉर्डिंगली कितना है, minus six percent, minus six percent. ठीक है, जितने भी यहाँ पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के अंदर हमने जितने भी ये प्रेडिक्शंस पढ़े हैं किसको लेके, जीडीपी को लेके, इन सबको नियर अबाउट द एग्जाम हम दोबारा से एक वीडियो रिकॉर्ड करेंगे ताकि आपको सारे के सारे अपडेटेड पता लग जाए, क्योंकि इसको लेके एग्जाम में क्वेश्चन आता है। अब बार्कलेस ने कितना बोला है, सात परसेंट। किसके लिए, फाइनेंशियल ईयर 22 के लिए। फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए कितना, माइनस सिक्स। बट वही बार्कलेस क्या कहता है कि अगले साल फाइनेंशियल ईयर 22 में भारत का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है वो जाएगा सात प्रतिशत, सात प्रतिशत। चलिए आगे बढ़ते हैं। Asian Development Bank, Asian Development Bank जिसका हेडक्वार्टर है मनीला में, एशियन डेवलपमेंट बैंक बना था 1966 में, 1966 में, और इसके जो हेड हैं इनका नाम है मासात्सुगु असाकावा। अभी एक वाइस प्रेसिडेंट भी नियुक्त हुए हैं भारत के अशोक लवासा जी, अशोक लवासा जी। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत के अंदर Delhi Meerut regional rapid transit system को बनाने के लिए वन बिलियन डॉलर का लोन दिया है। One billion dollars, one billion dollars. तो ये आपको पता होना चाहिए किसने दिया है और किस चीज़ के लिए दिया है, one billion dollar for the Delhi Meerut regional rapid transit system. तो बेसिकली अप्रॉक्सीमेट 82 किलोमीटर का ये प्रोजेक्ट है, ठीक है, जो कि 2020 अगस्त 2020 से लेके मई 2025 के बीच में कंप्लीट किया जाएगा। और इसके ऊपर जो टोटल कॉस्ट आएगी दैट इज 3.94 बिलियन डॉलर्स, ठीक है। और सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें 1.89 बिलियन डॉलर्स देने वाला है। सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर 1.89 बिलियन डॉलर्स देने वाला है और एक बिलियन डॉलर्स यहाँ पर इसको अदर सेक्टर से को फाइनेंस किया जाएगा और एक बिलियन डॉलर यहाँ पर एडीबी ही दे रहा है। तो that is Delhi Meerut regional rapid transit system भारतीय रेलवे के लिए। चलिए आगे बात करते हैं। एप्पल, एप्पल यूएस का पहला ऐसा कंपनी बना है that with the market capitalization of two trillion dollars, two trillion dollars. देखिए अगर मैं बात करूं एप्पल से पहले, एप्पल से पहले दिसंबर 2019 में दुनिया की पहली ऐसी कंपनी डिक्लेयर हुई थी जिसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो दो ट्रिलियन डॉलर पहुंचा, that is Saudi Aramco. Saudi Aramco oil and energy company है Saudi Aramco, that is Saudi Arabia based है। तो सऊदी अरेमको एक दुनिया की पहली कंपनी थी that is to reach the two trillion dollar market capitalization. But US की पहली कंपनी है एप्पल। इंडिया में अभी तक ऐसी कोई कंपनी नहीं है, ठीक है। अभी एप्पल दुनिया की नंबर वन कंपनी है, एप्पल दुनिया की नंबर वन कंपनी है मार्केट कैपिटलाइजेशन की टर्म्स में। नेक्स्ट, ऑर्गेनिक फार्मर्स की अगर मैं बात करूं तो ऑर्गेनिक फार्मर्स के रैंक में भारत पहुंच चुका है पहले स्थान पे, पहले स्थान पे, ठीक है। भारत में है सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक फार्मर्स। ऑर्गेनिक फार्मर्स दुनिया में सबसे ज़्यादा अभी कहाँ है? भारत के अंदर है। तो देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग एक बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि आजकल देखिए आजकल हर फार्मर यहाँ पे खेती करने के लिए केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करता है। वो केमिकल और पेस्टिसाइड्स क्या है? पॉइजन। और ये जो पॉइजन है ये ह्यूमन लाइफ को तो इफेक्ट करता ही करता है। आप देख रहे हो कि लाइफ स्टाइल कैसे डिक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। Average age life span of India decreases, ये डिक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। अभी सेंसस आएगा 2021 में तो आपको पता लग जाएगा कि कितना लाइफ स्पैन है, एवरेज लाइफ स्पैन भारत के अंदर। तो ये डिक्रीज होता जा रहा है। क्यों? पौष्टिक आहार हमें नहीं मिलता, क्योंकि एग्रीकल्चर की बात करूं तो सारे प्रोडक्ट्स पे पेस्टिसाइड्स का यूज़ हो रहा है। अब पेस्टिसाइड्स का यूज़ सिर्फ ह्यूमन को इफेक्ट नहीं करता, फूड को इफेक्ट नहीं करता, ये लैंड को भी इफेक्ट करता है। इससे क्या होता है, इसके यूज से लैंड थोड़े टाइम के बाद बंजर हो जाती है, भूमि बंजर हो जाती है, डिग्रेडेड लैंड, ठीक है। तो इसीलिए अभी एक इनिशिएटिव भारत के अंदर चलाया जा रहा है, दैट इज ऑर्गेनिक फार्मिंग। किसानों को ऑर्गेनिक की तरफ प्रोत्साहित किया जा रहा है, अट्रैक्ट किया जा रहा है। तो भारत के अंदर अभी प्रेजेंटली सबसे दुनिया में अगर किसी कंट्री के अंदर सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक फार्मर्स हैं वो है भारत। और ऑर्गेनिक फार्मिंग एरिया कि सबसे ज़्यादा कितने, किस कंट्री में सबसे ज़्यादा एरियाज पे ऑर्गेनिक फार्मर होती है, तो इसमें भारत का रैंक है नाइन्थ, इसमें भारत का रैंक है नाइन्थ। और सिक्किम भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट, भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट। इसके अलावा त्रिपुरा है, उत्तराखंड है, ये सब भी काम कर रहे हैं ऑर्गेनिक को लेकर, ये सब भी आगे बढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक को लेकर। बट अभी सिक्किम पहला भारत का फुली ऑर्गेनिक स्टेट है, सिक्किम पहला भारत का फुली ऑर्गेनिक स्टेट यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है। क्लियर हुआ ऑर्गेनिक फार्मिंग यहाँ पे आपको क्लियर हो गया, कोई डाउट ऑर्गेनिक को लेके? सेंट्रल गवर्नमेंट का टारगेट है that is to double the farmers income by 2022। 2022 तक हमें फार्मर्स की इनकम को डबल करना है। इसके लिए सरकार ने कमेटी भी बनाई हुई है, that is Ashok Dalwai committee, Ashok Dalwai committee, very important.
Sir commercial banks and nationalised banks में क्या डिफरेंस होता है? अंकुश गोरा जी, नेशनलाइज्ड बैंक मतलब जिनका राष्ट्रीयकरण हुआ, मतलब गवर्नमेंट के बैंक, ठीक है। वो बैंक जिसको अब देखो 1947 से पहले ना भारत में जितने भी बैंक थे सबके सभी प्राइवेट थे यार, कोई भी गवर्नमेंट का बैंक था ही नहीं। Even RBI was a private bank, Reserve Bank of India भी एक प्राइवेट बैंक था। 1949 में नेशनलाइज्ड हुआ। नेशनलाइज्ड मतलब 1949 में भारत सरकार ने आरबीआई के अंदर पैसा देके शेयर खरीद लिया, आरबीआई का, आरबीआई जो भारत सरकार का बैंक बन गया। उसके बाद भारत के अंदर हमने नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक दो बार किया, 1969, 1980। 14 बैंक्स को 1969 में किया गया और उसके बाद 1980 में 6 बैंकों को फिर से किया गया। नेशनलाइज्ड का मतलब क्या है? राष्ट्रीयकरण, यानी कि सरकार किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर अपना शेयर डाल देती है, that is nationalisation. Commercial bank का मतलब होता है वो बैंक जो कमर्शियल बिजनेस करता है, मतलब बड़ी-बड़ी एंटिटीज को लोन देता है, बड़ी-बड़ी एंटिटीज का बिजनेस संभालता है। तो नेशनलाइज्ड बैंक कमर्शियल बैंक भी होते हैं, ठीक है। Nationalised banks are also commercial banks. Clear हुआ? Not all commercial banks are nationalised banks, but nationalised banks are commercial banks, क्योंकि कुछ प्राइवेट बैंक्स भी हैं जो कमर्शियल बिजनेस करते हैं, वो भी कमर्शियल की कैटेगरी में आते हैं, बट नेशनलाइज्ड बैंक वो होते हैं जिनको, जिनमें सरकार का हिस्सेदारी है। चलिए, cabinet committee of economic affairs, cabinet committee for economic affairs ने यहां पर क्या कर दिया, fair and remun-, remunerative price FRP बढ़ा दिया शुगर केन के लिए, गन्ने के लिए। कितना? दस रुपए, सिर्फ दस रुपए बढ़ा दिया गया। पहले क्या था किसान को, देखो एफआरपी क्या होता है, वो प्राइस जो एक शुगर मिल वाला बंदा, ठीक है, एक शुगर मिल किसान से गन्ना खरीदते वक्त उसको पे करती है, that is fair and remunerative price fixed by the government, ठीक है। तो पहले two seventy five rupees per quintal था, अभी two eighty five rupees per quintal कर दिया गया, ठीक है। That is under the sugar cane control order 1966 के अंदर इसको वर्क किया जाता है। बट अगर मैं स्टेट की बात करूं, कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जिनके अंदर एफआरपी नहीं चलता, जैसे पंजाब हरियाणा। पंजाब हरियाणा एफआरपी को फॉलो नहीं करते हैं, ये स्टेट अपने लेवल पे अपने प्राइस को फिक्स करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं that is for the labour, ठीक है, लेबर और एम्प्लॉयमेंट के हमारे जो मंत्री हैं इनका नाम है संतोष गंगवार। तो संतोष गंगवार जी ने लेबर ब्यूरो का लोगो लॉन्च किया है, ठीक है। ये जो लोगो है ये किन तीन चीजों की बात करता है, that is accuracy, validity and reliability. Accuracy, validity and reliability की ये तीन टॉपिक्स की बात करता है हमारा जो लोगो है लेबर ब्यूरो का, लेबर ब्यूरो का, लेबर राइट्स को लेके काम करता है।
नेक्स्ट, रिलायंस, रिलायंस इंडस्ट्रीज सबको पता है मुकेश अंबानी। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज ने यहाँ पे एक कंपनी में स्टेक परचेज किया है, एक फार्मा कंपनी खरीदी है नेटमेड्स। नेटमेड्स बेसिकली एक सब्सिडरी है किसकी, विटालिक, विटालिक विटालिक इंडिया लिमिटेड की एक सब्सिडरी है नेटमेड्स। तो विटालिक को खरीदा है बेसिकली, विटालिक में 60% का स्टेक खरीदा है और नेटमेड में 100% का स्टेक परचेज कर लिया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने 620 करोड़ रुपए देके, 620 करोड़ रुपीस यहाँ पर मुकेश अंबानी ने दिए हैं। पहले मुकेश अंबानी अपने जियो का शेयर बेच रहे थे, अब मुकेश अंबानी ने यहाँ पे अदर कंपनीज में पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है, क्योंकि बहुत पैसा कमाया अंबानी ने जियो में अपना स्टेक बेच के। Jio is not debt free, Jio के ऊपर अब कर्जा नहीं है। Next ICICI, ICICI Lombard general insurance company एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है। देखिए जनरल इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है। तो ICICI Lombard general insurance company ये कम, ये एक इंश्योरेंस कंपनी खरीद रही है भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस। देखिए भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस में दो कंपनीज की हिस्सेदारी है, एक तो भारतीय एंटरप्राइजेज 51% की शेयर होल्डर है, एक एक्सा फ्रांस की कंपनी है एक्सा ग्रुप, ये 49% की शेयर होल्डर है। तो 100% सब यहाँ पे परचेज कर रहा है बिजनेस आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, यहाँ पे भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस को खरीद लेगा और इसको आपस में बीच में मर्ज कर लेगा, अपने ही बीच में मर्ज करने वाला है, एक private merger. Next Yes Bank एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है, 2004 में बना था, राणा कपूर और अशोक कपूर ने मिलकर बनाया था। प्रशांत कुमार यहाँ पर इस बैंक के सीईओ हैं। तो येस बैंक की अगर मैं बात करना चाहूँ, येस बैंक ने अनाउंस किया कि येस बैंक अपना म्यूचुअल फंड का बिजनेस बेच देगा। देखिए म्यूचुअल फंड को लेके येस बैंक की जो कंपनीज काम करती है that is Yes asset management company and Yes trustee, ठीक है, ये दो सब्सिडरी काम करती हैं। ये दो सब्सिडरी अपना पूरा का पूरा स्टेक, म्यूचुअल फंड का पूरा stake GPL finance and investment company को बेच देंगे। GPL finance and investment company जो है, जिसके जो ऑनर है वो है white coke, white oak investment management, white oak investment management more than 99% की स्टेक होल्डर है जीपीएल फाइनेंस के अंदर। और जीपीएल फाइनेंस और white oak investment management company के जो हेड है इनका नाम है Prashant Khemka, Prashant Khemka. Next multi commodity exchange, multi commodity exchange launch कर रहा है दुनिया भारत का पहला bullion index, that is Bulldex, इसको नाम दिया गया बुलडेक्स। ये जो ट्रेडिंग करेगा गोल्ड की, सिल्वर की ट्रेडिंग के लिए यहाँ पर ये काम करेगा बुलडेक्स। तो भारत का पहला बुलियन इंडेक्स, भारत का पहला बुलियन इंडेक्स बुलडेक्स।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पे एक फ्रेमवर्क डिक्लेयर किया है किसके लिए? भारत के अंदर अभी रिटेल पेमेंट्स को लेके एक ही बॉडी काम करती है, that is National Payment Corporation of India, NPCI. तो National Payment Corporation of India की बात करो तो 2008 में बना था, दिलीप असबे इसके एमडी हैं, ठीक है। यूपीआई की बात हो या फिर रुपे कार्ड की बात हो, आप एटीएम से पैसा निकलवाते हो, कार्ड में कार्ड को स्वाइप करते हो कहीं भी मार्केट के अंदर, ऑनलाइन पेमेंट करते हो, तो एनपीसीआई ही सारा काम करता है। अभी आरबीआई ने अनाउंस किया कि कुछ डिफरेंट बॉडीज भी यहाँ पे काम करें, ठीक है, रिटेल पेमेंट्स को बढ़ाने के लिए, रिटेल पेमेंट्स को भारत में प्रमोट करने के लिए आरबीआई ने अनाउंस किया है। तो डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज यहाँ पे आगे बढ़ सकती हैं, अपने आप को रजिस्टर कर सकती हैं कि हम ये बिजनेस करना चाहते हैं। तो आरबीआई ने एक कंडीशन रखी है यहाँ पे, मिनिमम पेड अप कैपिटल उस कंपनी का 500 करोड़ होना चाहिए, 500 करोड़ रुपीस। तो सिंगल प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप जो भी होंगे वो 40% इन्वेस्टमेंट इस कंपनी के अंदर करेंगे, ठीक है, क्लियर। चलिए, 40% से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नहीं होना चाहिए प्रमोटर ग्रुप्स के द्वारा। नेक्स्ट, एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया है शौर्या केजीसी कार्ड। देखिए शौर्या केजीसी कार्ड का मतलब क्या है? शौर्या केजीसी कार्ड जो लॉन्च किया गया that is for the agriculture sector, ठीक है। जो मिलिट्री पर्सनल है, मिलिट्री पर्सनल पर्सन्स जो हैं, उनके जो फैमिली वाले जो एग्रीकल्चर को लेके बिजनेस करते हैं, उनको यहाँ पे लोन देने के लिए HDFC Shaurya card launch किया गया। तो 5 लाख मिलिट्री पर्सनल को यहाँ पे लोन देने का टारगेट किया एचडीएफसी बैंक ने। 10 लाख रुपए का यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस कवर भी मिलने वाला है। 5 साल की वैलिडिटी के साथ ये लोन देने वाला है शौर्या केजीसी कार्ड के चलते हुए, शौर्या केजीसी कार्ड के चलते हुए HDFC bank. Next, Punjab National Bank ने लॉन्च किया है डिजिटल अपनाएँ पोर्टल, डिजिटल अपनाएँ कैंपेन। भारत के अंदर डिजिटल पेमेंट्स को बूस्टअप करने के लिए, डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक ने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है। डिजिटल पेमेंट्स को बढ़ाने के लिए, भारत के अंदर डिजिटल पेमेंट्स को फर्दर प्रमोट करने के लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया डिजिटल अपनाएँ, डिजिटल अपनाएँ। डिजिटल अपनाएँ के अंदर पंजाब नेशनल बैंक ने यह भी बोला कि डिजिटल अपनाएँ को लेके जो भी कोई पर्सन रुपे कार्ड को लेके नया रजिस्टर करेगा, मतलब कि पहली बार उससे ऑनलाइन पेमेंट करेगा, ऑनलाइन रजिस्टर करेगा, तो उस पेमेंट का 5 रुपया पर रजिस्ट्रेशन 5 रुपया ये पीएम केयर्स में डोनेट करेंगे, पीएम केयर्स में डोनेट भी करेंगे, ये पंजाब नेशनल बैंक ने बोला। Next, Fino payment bank, payment banks की कैटेगरी में पेमेंट बैंक से आए थे नंदन नीलेकनी कमेटी की रिकमेंडेशंस के ऊपर। तो sorry not Nandan Nilekani committee, Nachiket Mor committee, Nachiket Mor committee की रिकमेंडेशन पे आए थे payment banks, Nachiket Mor committee. तो नचिकेत मोर कमेटी की रिकमेंडेशंस पे आए पेमेंट बैंक्स के अंदर फिनो पेमेंट बैंक्स ने लॉन्च किया जन बचत खाता, जन बचत खाता। यह जन बचत जन बचत खाता नियो बैंकिंग के ऊपर काम करेगा। नियो बैंकिंग क्या होता है? ऑनलाइन बैंकिंग, मतलब बैंक की ब्रांच नहीं है, ठीक है, पूरा का बैंक, पूरा का पूरा बैंक डिजिटली वर्क कर रहा है, तो ये उसके ऊपर काम कर रहा है जन बचत खाता।
HSBC, HSBC India ने लॉन्च कर दिया ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम। HSBC के बारे में आपको पता होगा, that is Hong Kong and Shanghai banking corporation. तो HSBC bank London का बैंक है ये। तो HSBC bank ने यहाँ पर ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम चलाया है कि जो भी आप डिपॉजिट करते हो वो ग्रीन एनर्जी में यूज़ किया जाए, ग्रीन एनर्जी में आपके डिपॉजिट को यूटिलाइज करेगा HSBC India अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो। यानी कि सोलर प्रोजेक्ट्स हुए, ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए पेड़ हुआ, एनवायरनमेंट सेफली प्रोजेक्ट्स हुए, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, ऐसे प्रोजेक्ट्स को लिए काम करेगा। National payment corporation of India ने, देखिए एनपीसीआई के बारे में मैंने अभी आपको बताया था, national payment corporation of India ने national payment corporation of India की एक सब्सिडरी लॉन्च करी है, national payment NPCI international payments limited. अभी एनपीसीआई सिर्फ इंडिया में ही काम करता था, अभी रुपे कार्ड को, यूपीआई पेमेंट्स को और अदर इंडियन प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनल लेवल पे प्रमोट करने के लिए यहाँ पे एक सब्सिडरी बनाई है NPCI international payments limited. NPCI international payments limited इसको बनाया गया है और इसके जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रहने वाले हैं that is Ritesh Shukla. Ritesh Shukla, very important. तो ये था आज का हमारा इकोनॉमिक जीके का क्लास। डाउट्स देख लेते हैं। सर सेबी के लिए आपके जीके पे डिपेंड रह सकते हैं, पूरा पेपर क्लियर होना क्या और सोर्स देखने की जरूरत है। कोमल बिस्त जी, Economic Affairs में कुछ भी स्किप नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, Economic Affairs में कुछ भी स्किप नहीं होगा, तो पूरा का पूरा मैंने पूरा का पूरा कवर अप किया है, ठीक है, तो don't worry, कोई टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। पीडीएफ हर लेक्चर के साथ अटैच्ड होती है, आपको पोर्टल पे जाना है, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी हर लेक्चर के साथ, उसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ भी मिलेगी। अगर पोर्टल का नीचे लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन पे, तो पोर्टल पे जाओगे तो एमसीक्यूज भी अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है, और सारी की प्रीवियस क्लासेस भी आप देख सकते हो, ठीक है। प्रीवियस क्लासेस का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ भी पे नहीं करना है। आ, कोमल बिस्त जी, बेसिकली जो पेपर वन होता है, पेपर वन के अंदर जो पहला, फेज वन के अंदर जो पहला पेपर होता है उसके अंदर 40 मार्क्स का फाइनेंशियल अवेयरनेस का, आपका जनरल अवेयरनेस का पार्ट आता है, उसके, उसका पार्ट ये कवर करेगा, ठीक है, उसका पार्ट ये कवर करेगा Current Affairs, ठीक है, सिर्फ उसी का पार्ट कवर करेगा, मैं पहले बता रहा हूं, ठीक है। तो that is a part of SEBI. Sir किसी भी कंपनी की यूनिट का क्या आ, मीन होता है? फॉर एग्जांपल एक कंपनी है कंगारो इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड, उसकी यूनिट है मुनिक्स इंडिया प्राइवेट, यूनिट का आ, क्या मीन होता है यूनिट बनाने? आ, Ankush Gora ji, basically let us suppose आपने एक कंपनी बनाई, ठीक है, यूनिट बनाने का मतलब क्या होता है, आपने एक कंपनी बनाई, ठीक है, let us suppose आपने बाइक बना, आप एक बाइक असेंबल करने वाली कंपनी बना, आपकी कंपनियां बाइक असेंबल करती है। अब बाइक बनाने के लिए आपको टायर की जरूरत पड़ती है, ठीक है, अब टायर या तो आपको किसी कंपनी से बाहर से खरीदना पड़ेगा, ठीक है, सीएट हुआ, ठीक है, एम आर एफ हुआ, आपको खरीदना पड़ेगा। बट आपने सोचा कि मेरे पास पैसा है, क्यों ना मैं अपना ही टायर बनाने का प्लांट लगा लूँ, तो आपने अपना एक यूनिट बना लिया, तो ये आप ही की कंपनी है जो आप ही का टायर यहाँ पे यूज हो रहा है। या फिर ऐसी कंपनी, लेट सपोज आपका बाइक बनाने का प्लांट था, ठीक है, दूसरा एग्जांपल दे रहा हूं, आप बाइक बना रहे थे, ठीक है, अब आपने बाइक का एक मॉडल बनाया, ठीक है, let us suppose model name is Ankush, आप ही के नाम पे दे देते हैं। अब अंकुश का मॉडल आप बना रहे हो, अब आपको सोचा कि एक नया मॉडल लॉन्च करते हैं, बट आपके इस प्लांट में आपको जगह नहीं है, ये इतना ही, ये अंकुश ही प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इसी कंपनी का अपना एक दूसरा सब्सिडरी, एक प्लांट ओपन कर दोगे, इसको बोलेंगे इसी कंपनी का यूनिट, ठीक है, जो कि अदर प्रोडक्ट बनाएगा, अदर बाइक बनाएगा रोहित, कुछ भी ले लो, ठीक है, दैट इज एग्जाम्पल, क्लियर। तो आई थिंक आपको क्लियर होगा, unit is a other subsidiary, other part of that company, ठीक है, other unit, other part, other plant we can called, ठीक है, क्योंकि एक ही प्लेस में सारा प्रोडक्शन नहीं हो पाता, जैसे जैसे डिमांड बढ़ती है तो कंपनी को अपना एरिया भी बढ़ाना पड़ता है, ठीक है। अब उसी एरिया पे जहां पे बैठा हुआ है, कई बार उसके आसपास लैंड अवेलेबल नहीं होती, और वैसे भी ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी के लिए वो कहीं दूसरे एरिया में जाकर, किसी दूसरी स्टेट में, किसी दूसरी सिटी में जाके अपना प्लांट बसाता है, अपना दूसरा यूनिट बसाता है, ठीक है, ताकि उसका प्रोडक्ट वहीं आसपास बिक भी जाए, वो उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भी डिक्रीज हो जाता है, उसको ज़्यादा प्रॉफिट रहता है। ये सारे खर्चे यहाँ पे देखे जाते हैं कंपनी के द्वारा। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो इट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही, ठीक है। ये था हमारा इकोनॉमिक जीके का थर्ड वीक ऑफ अगस्त 2020। कोई भी डाउट हो क्लास के बाद भी कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, नो इशू। तो इट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day, stay safe, stay home.